आज की recipe में हम होममेड इंस्टेंट मिक्स से कोल्ड कोको बना के तैयार करेंगे। एक बार अगर हम कोल्ड कोको का प्रीमिक्स बना दिए तो उसको हम एक एयरटाइट कंटेनर में चार महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। फिर उसके बाद कोल्ड कोको बस पाँच मिनट में हम बना के तैयार कर सकते हैं। कोई भी झंझट नहीं, कोई भी मेजरमेंट नहीं। Readymade cafe style cold cocoa कैसे बनाते हैं आज की recipe में वो हम देखेंगे। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। ये सब ingredients से कोल्ड कोको की प्रीमिक्स बनाने के लिए। ये है एक कप शक्कर, एक टेबलस्पून कॉर्नस्टार्च, एक चौथाई कप ले लेंगे कोको पाउडर। ये है लाइट कलर कोको पाउडर, उसके साथ एक टेबलस्पून ले लेंगे हम कस्टर्ड पाउडर, एक टीस्पून ले लेंगे डार्क कोको पाउडर। दोनों जो कलर का कोको पाउडर आता है वन फोर्थ कप और वन कप ले लेंगे। एक टेबल स्पून ले लेंगे ड्रिंकिंग चॉकलेट पाउडर। ये सारा ingredients हमको चाहिए कोल्ड कोको का प्रीमिक्स बनाने के लिए। ये दोनों जो है कोको पाउडर ही है, एक है लाइट कलर कोको पाउडर और एक है डार्क कलर कोको पाउडर। अगर हम डार्क कलर कोको पाउडर को स्किप करते तो भी चलता है। और ये ड्रिंकिंग चॉकलेट पाउडर सबसे ज़्यादा डार्क रहता है डार्क कोको पाउडर, उसके बाद नॉर्मल कोको पाउडर, उसके बाद ड्रिंकिंग चॉकलेट पाउडर। यहाँ हम डार्क कोको पाउडर को भी स्किप कर सकते हैं, लेकिन जो ड्रिंक्स है उसका कलर के लिए डार्क कोको पाउडर डालना ज़रूरी है। एक ब्लेंडर की जार में हम सारे ड्राई ingredients को ले लेंगे, जो भी अभी हम निकाले हैं कोल्ड कोको का प्रीमिक्स बनाने के लिए, वो सारे की सारी को एक ब्लेंडर की जार में लेना है। इसको ब्लेंड करके पाउडर बना देंगे। ब्लेंड करने के बाद शक्कर भी सारे पाउडर के साथ मिलके घुल चुका है। आप देख सकते हैं इसमें शक्कर भी बारीक होना ज़रूरी है। ये बन गया है हमारा कोल्ड कोको का प्रीमिक्स। कोल्ड कोको का इंस्टेंट मिक्स या प्रीमिक्स को हम महीने तक एयरटाइट कंटेनर में भर के रख सकते हैं। जब भी हमारा कोल्ड कोको पीने की मन करे, बस दूध को उबाले, मेजरमेंट के हिसाब से ये वाला इंस्टेंट मिक्स को उसमें डाले, फिर रेफ्रिजरेटर में रख के फटाफट तुरंत सर्व करें। मेरा तो दो महीने तक बनने वाला कोल्ड कोको का रेडी मिक्स तैयार हो गया है। बाकी जो बच गया है ब्लेंडर की जार में, अभी हम इसको बना के तैयार करेंगे। आधा लीटर दूध को मैंने गर्म किया है। दूध जब गुनगुना हो एक कटोरी में हम चार टेबलस्पून दूध ले लेंगे। गुनगुना दूध में अभी हम इंस्टेंट मिक्स वाला पाउडर को डालेंगे जो अभी हमने बना के तैयार किए हैं। आधा लीटर दूध के लिए मैं यूज़ करूँगी चार टेबलस्पून इंस्टेंट मिक्स पाउडर। अच्छी तरीके से मिला देंगे। ठंडा दूध से अगर हम प्रीमिक्स की पाउडर को मिलाते तो अच्छे से ये दूध के साथ नहीं घुलता है। गुनगुना दूध में मिलाने से प्रीमिक्स का पाउडर और दूध अच्छे से घुल जाता है।
दूध जब उबलना शुरू होगा, फ्लेम को स्लो कर देंगे और उसमें डालेंगे हम प्रीमिक्स वाला घोल को। अच्छे से मिलाते हुए हमको प्रीमिक्स का घोल को डालना है और इसको लगातार चलाते हुए बॉईल करना है, फ्लेम को स्लो करना है। फ्लेम को बिल्कुल नहीं हाई करना है और पतीले को छोड़ना नहीं है, नहीं तो इसमें कॉर्नस्टार्च है, कस्टर्ड पाउडर है, कोको पाउडर है, पतीले के नीचे लग के सब जल सकता है। फ्लेम को बिल्कुल भी हाई नहीं करना है। कोको मिक्स जब उबलना शुरू होगा उसमें हम ऐड करेंगे डार्क चॉकलेट को। यह मैं 50 ग्राम डार्क चॉकलेट ऐड करूँगी। आप चाहे तो डार्क चॉकलेट की मात्रा थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हो। चॉकलेट डालने से ये थिक भी होगा ज़्यादा और इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। गरम दूध में चॉकलेट डालने के बाद दूध का कलर भी चेंज हो जाएगा और ये थोड़ा थिक भी हो जाएगा। बस हमको लगातार चलाते हुए चॉकलेट घुलने तक इसको बॉईल करना है। दो तीन मिनट स्लो फ्लेम में बॉईल करने के बाद चॉकलेट अच्छे से दूध के साथ घुल चुका है, दूध का कलर भी चेंज हो चुका है। तो अभी हम फ्लेम को बंद करेंगे और इसको रूम टेम्परेचर में आने तक ठंडा करेंगे। रूम टेम्परेचर में आने के बाद फ्रिज में हम इसको एक घंटे के लिए रखेंगे। एक घंटे बाद मैं कोल्ड कोको को फ्रिज से निकाल के लाई हूँ। फ्रिज में रखने के बाद ये और भी थोड़ा थिक हो जाता है और ठंडा भी अभी ये अच्छे से हो चुका है। तो चलिए अभी हम इसको सर्व करेंगे। हाफ लीटर दूध में तीन ग्लास कोल्ड कोको बन जाता है, लेकिन मैं यहाँ दो ग्लास में आपको सर्व करके बता रही हूँ। आठ से दस आइस क्यूब्स हम ले लेंगे ग्लास में। उसके ऊपर हम कोल्ड कोको को डालेंगे। ऊपर से थोड़ा खाली छोड़ के बाकी जितना जगह है कोल्ड कोको से भर देंगे। ग्लास के ऊपर और एक चम्मच क्रश किया हुआ डार्क चॉकलेट हम ऐड करेंगे। तो अभी हमारा होममेड इंस्टेंट मिक्स वाला कोल्ड कोको बन के तैयार है। इसको बनाना भी ईजी है। एक बार अगर आप प्रीमिक्स बना लिए तो फटाफट आप इसको बना के तैयार कर सकते हो। इसमें मैंने जो डार्क चॉकलेट का पीसेस यूज़ किया हुआ है, उसके बदले आप चोको चिप्स भी यूज़ कर सकते हो। प्रीमिक्स से इसको बनाना भी आसान है, बहुत जल्दी भी ये बन के तैयार हो जाता है। ये recipe आप भी एक बार जरूर ट्राई करें। recipe के बारे में आपके अनुभव कमेंट सेक्शन में शेयर करें। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।